दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, चाहे जान दे देना, ऐसी महिला से कभी भूल कर भी शादी मत करना। दोस्तों, वो कौन सी महिलाएं हैं जिनसे हमें भूल कर भी शादी नहीं करनी चाहिए, आज के वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए पहले आप वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, अब वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, मनुष्य जीवन पहले इतना जटिल नहीं था जितना आज दिखाई देता है। कारण हम सभी जानते हैं, लेकिन अफसोस उसे कोई स्वीकार नहीं करना चाहता है। दोस्तों, पहले के दौर में साधन और व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाएं सभी कुछ सीमित थे, परंतु आज ऐसा नहीं है। दोस्तों, इसके अलावा एक कारण और था जिसके चलते लोग परेशान भी कम होते थे और निराश भी। वो कारण था धार्मिक दृष्टिकोण और धार्मिक दस्तावेजों पर विश्वास। दोस्तों, आज ये भी लगभग ना के बराबर ही है। दोस्तों, आजकल आपने देखा होगा लोग बिना कुछ सोचे समझे प्रेम कर बैठते हैं और फिर परिवार वालों की मर्जी के विरुद्ध जाकर विवाह बंधन में बंध जाते हैं। दोस्तों, लेकिन जो कार्य सोच समझकर नहीं किया जाता है या धार्मिक रूप से सही नहीं होता है, वह कार्य कभी भी सफल नहीं हो पाता है। इसलिए उनके संबंध ज्यादा लंबे समय तक नहीं टिक पाते हैं और अंत में उनके लिए विवाह एक बोझ बन जाता है। दोस्तों, जो लोग बोझ बन चुके बंधन को तोड़ने की हिम्मत करते हैं वो तो फिर भी जीवन में आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन अक्सर ऐसा मुमकिन नहीं हो पाता है। दोस्तों, भारतीय परिवेश में तो ऐसा बिल्कुल नहीं हो पाता है। इसलिए आपको हम राय देते हैं, विवाह हमेशा सोच समझकर करना चाहिए। उस उद्देश्य को पूरा करने के लिए धार्मिक ग्रंथ बहुत हद तक सहायक हो सकते हैं। तो दोस्तों, आइए जानते हैं वीडियो के माध्यम से कि धार्मिक दस्तावेजों के अनुसार किस तरह की महिला से संबंध जोड़ना या उसे विवाह कर घर लाना नुकसानदेह साबित हो सकता है। दोस्तों, पहला पॉइंट है कर्कश वाणी। दोस्तों, धर्म ग्रंथों के अनुसार ऐसी स्त्री जिसके मुख से हमेशा कटु वचन ही निकलते हैं, जो हर समय हर किसी के लिए कड़वा ही बोलती है, उसके साथ कभी विवाह नहीं करना चाहिए। दोस्तों, कहा जाता है कि वाणी में सरस्वती का वास होता है। जो स्त्री मधुर वाणी बोलती है उससे और उसके परिवार में मां सरस्वती हमेशा प्रसन्न रहती हैं। जिस स्त्री की वाणी ही कर्कश होती है उसका दुष्प्रभाव पूरे परिवार को भुगतना पड़ता है। इसलिए कभी ऐसी स्त्री को घर नहीं लाना चाहिए और ऐसी स्त्री से आपको विवाह नहीं करना चाहिए जिसकी वाणी ही कर्कश हो।
दोस्तों, अगला पॉइंट है सुबह देर तक सोने वाली। दोस्तों, स्त्री का कार्य घर परिवार की ज़िम्मेदारी संभालना होता है। अगर वे सक्रिय नहीं होगी तो परिवार बिखर जाएगा। महिलाओं का देर तक सोना उन्हें जिम्मेदारियों से दूर कर देता है। इसलिए जो महिला आदतन देर तक सोती है, उससे विवाह करना परिवार के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। दोस्तों, अगला पॉइंट है माता या पिता के परिवार से संबंध। दोस्तों, वैसे तो हमारे समाज में पारिवारिक जनों के बीच विवाहित रिश्तों को सही नहीं समझा जाता है, लेकिन फिर भी बदलते समय में इस मानसिकता में भी कमी आने लगी है। आजकल लोग परिवार के बीचों बीच रिश्ता करना उचित समझते हैं। दोस्तों, धर्म ग्रंथों के अनुसार ऐसा करना सही नहीं है, क्योंकि ब्लड ग्रुप और गोत्र के मिल जाने से विवाह संबंध में उत्पन्न होने वाली संतान को शारीरिक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, जिस स्त्री की माता पक्ष से पांचवी पीढ़ी और पिता पक्ष से सातवीं पीढ़ी तक रिश्ता जुड़ा हुआ हो, उस स्त्री से कभी विवाह नहीं करना चाहिए। दोस्तों, अगला पॉइंट है पुरुषों से संबंध रखने वाली। दोस्तों, आजकल भले ही माहौल खुलेपन का है, लेकिन प्राचीन समय में ज्ञानियों ने स्त्री पुरुष के लिए कुछ नियम कायदे बनाए थे, जिनके अनुसार स्त्रियों को अन्य पुरुषों से ज़्यादा मेलजोल नहीं बढ़ाना चाहिए। ये उन्हें नैतिक पतन की ओर ले जाता है। दोस्तों, इसलिए कभी ऐसी स्त्री से विवाह नहीं करना चाहिए जो अन्य पुरुषों के साथ घुलती मिलती हो या किसी प्रकार का संबंध रखती हो। दोस्तों, ये उन्हें नैतिक पतन की ओर ले जाता है। इसलिए कभी ऐसी स्त्री से विवाह नहीं करना चाहिए जो अन्य पुरुषों के साथ घुलती मिलती हो या किसी प्रकार का संबंध रखती हो। दोस्तों, अगला पॉइंट है ससुराल। दोस्तों, भारतीय परिदृश्य में विवाह व्यक्ति के जीवन में अहम भूमिका निभाता है। एक दौर था जब पुत्री के अभिभावक इस बात से चिंतित रहते थे कि उनकी पुत्री को कैसा ससुराल मिलेगा, वे लोग उसे घर जैसा माहौल देंगे या नहीं देंगे। लेकिन दोस्तों, आजकल के दौर में आपने देखा होगा कि पुत्र पक्ष के लोग भी आने वाली बहू के स्वभाव, उसके व्यवहार की चिंता करते हैं। इसलिए थोड़ी सी समझदारी आने वाली बड़ी मुश्किल को सुलझा देती है। दोस्तों, वैसे तो आजकल की जनरेशन धर्म और सीख जैसी बातों को ज्यादा तूल नहीं देती है, क्योंकि जनरेशन आजकल पढ़ी लिखी हो गई है, वो काबिल बन गई है और उसने दुनिया देखी है। लेकिन हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि इन्हें लिखने के पीछे एक लंबा अनुभव और विभिन्न कारण हैं। तो दोस्तों, आज का वीडियो इतना ही। वीडियो कैसा लगा हमें comment बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इस जानकारी को दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक आप रहिए स्टे मोटिवेट, स्टे फेयरलेस। जय हिंद।